तो हलो एबरीबेडी कैसे हैं आप सब आयो पच्छे होंगे मैं के पिसंत आप सभी का नीव वीडियो में स्वागत करता हूं दोस्तों तस्वीर देख सकते हैं मंडोला वियार परियोजना और यहां से हम निकलते हुए चलेंगे इस टन पेरिफिरल के लिए और बहुत कुछ आप लोग को आज इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा कि डेली देहरादून एक्सप्रेसवे में कितनी तेजी के साथ में एक्सप्रेसवे को बनाया जा रहा है जो कि डेली से लेकर और देहरादून तक 210 किलोमीटर का यह पूरा रूट है दोस्तों और बहुत तेज तो यहां पर यह रेंप बनाने का कम चल रहा है क्युंकि यहां जब इस टन परी, फिरल से चड़े गा और यहां पर आक़ यह उतर जाएगा, दोस्ता, तो उसी का ही यह रेंप बनायजारा है और यह यहां पर पिलर पहले ही बनाके खड़े कर दी जा चुके थे दोस्तों क्योंकि ये छोटा पिलार होगा ये बड़ा होगा फिर उससे बड़ा होगा ऐसा ही बढ़ते चले जाएंगे तो आपको बता दू मंडोला भ्यार गाओं और आपको बता दू डूंडला ये सारे होते हुए निकल जाएंगे आगे के लिए दोस्तों आपको शाइ जाँ तेखब झाल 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 यहां पर चला यह कंशेशन बर्क जो देख सकते हो यह पियर कैप बनाई जारें और यह पियर के उपर ही बनाई जारें दोस्तों यह देख सकते हो इसको इस सम्मल किया जारा है इस सर्याओं का जाल बनाया जारा है और जाल बनाने के बाद में दोस्तों इसको कॉंक्रीट बर दिया जाएगा देख सकते हो यह यह पर ये बर्कर लगे उए हैं तश्वीर आप लोग देख सकते हैं तो यही बर्ग चल रहा भी इस टाइम पर यहां पर देख सकते हो दोस्तों यह देख सकते हो तश्वीर आप के पहली बना लिए जा चुके ते अब इनको यहां पर असेंबल किया जा रहा है और आपको बता दू दोस्तों यह सैप्टी केविल के दुवारा उनको मजबूत किया जाता है और सेप्टी केबल भी बहुत मजबूत होते हैं लेकिन बहुत मुलाइम होता है दोस्तों देख सकते हैं यहां पर बर्क चल रहा है तो आप लोग बताना का आप सभी को वीडियो कैसा लगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए के पिसंत को लाइक सेयर कमेंट करो जादे से जादे दोस्तों देख सकते हो कि किस तरीके से यहां पर यह पियर बनाए जा रहे हैं जो पियर के सेगमेंट है दोनों साइड के वो लगाए जा रहे हैं दोस्तों तश्वीर आप लोग देख सकते हो तो कुछ इस तरीके से ही यहां पर यह बिंग को एड़ किया जा रहा है जो पियर के बिंुक्टs है उनको बहुत तेज़ के साथ में इनको Assembl कर दिया जाता है दोस्टो और Assembl करने के बाद में फिर इसमें safety kable बायर जो होती है उनको इसमें अंदर डाला जाता है जब इन्हें जोड़ दिया जाता है दोस्टो तो सेप्टी केबल बहुत सारे इसमें अंदर डाले जाते हैं पाइप दुआरा तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया और बताया जाए दोश्तों देख सकते हैं किस तरीके से यहां पर यह जोडा जाता है यह देख सकते हैं यहां पर यह सैट्रिंग लगाकर द बहुतमजबूतिक सात्मस जोडा जाता है दोस्तों और इसके बाद में इस पर ब्रहें इस फगह लांचिंग ने करते हैं स the Bakery Laziant unix नीचे हमें comment करके जरूर बताया करो कि के पी संदध दूआरा आप लोगो के information कैसी लगती है दोस्तो बस मुझे जादे नहीं कुछ नीच जाईए बस वीडियो को like कर दिया करो और नीचे comment करके बता दिया करो दोस्तो और अपने दोस्तीयारी में जादा से जादा इसे share कर दिया करो वीडियो उसको और चैनल को हो सके तो subscribe भी कर लिया करो क्या ही जाता subscribe करने में ताकि आप लोग के बास में ये तो है कि जैसे मैं कोई वीडियो डालूँगा आप लोग के बास में तुरंट notification पहुंचेगा और आप लोग को क्या करना देखना है लाइक करना है और share कर देना है और comment करके हमें नीचे बताई देना है दोस्तों तो बस यह है इतना सोड़ा साई process है और आप लोग उसमें भी कंजूसी करते हो तो ऐसा मत करो दोस्तों ये आप लोग देख लो के एक वीडियो बनाने में कितना time लगता है कितनी मेहनत करनी पड़ती है तब जाके एक वीडियो बनता है दोस्तों और आप लोग आप लोग को बैठे बैठे आप लोग को ये सब देखने के लिए मिलता है तो आप लोगों से ये गुजारिस है रिक्वेश्ट है आप सभी से कि जादे से जादे लाइक से एर किया करो जादे से जादे वीडियो को और चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले ना नीचे ए रेड कलर का बटन उसे प्रेस कर देना तो उन्से बैल आइकन बजा देना चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और ऐसे ही वीडियोज देखते रहो के पी संत के चैनल पर दोस्तो क्राइब और दोस्तो दोस्तों यह है देखो सेगमेंट जो इतका बिंग्स है वो यह वाला है इतको जोड़ा जा रहा है उसमें पिलर में जोड़ा जाएगा और यहां पर आपको बता दू दोस्तों कि यहां पर गटर लॉंचिंग होना स्टार्ट हो चुका है देख सकते हो तश्मीर आप देख सकते हो दोस्तों किस तरीके से यह गटर लॉंचिंग देख सकते हो मैं ने पिछली वीडियो में दिखाया था तब इस्टार्टिंग की गई थी तो आप लोग देख लो कि कितने पिलर यहां पर जोड़ दिये जा चुके हैं कितने पिलर जोड़ दिये हैं वो आप लोग अपनी आखोचे देख सकते हो यह डैली दैडर दून एक्स ब्रेस वेपर और दोस्तों यह है कश्वीरा देख सकते हो कुछ ही है आप इस पर फ्लोरिंग का काम किया जाना है यह देखो देख सकते हो गाइस यह देखो गाटर लांचिंग की जा रही है और गाटरों को जोड़ने का भी काम चल रहा है यह जोड़ दिये हैं अब इस पर बस फ्लोरिंग का काम स्टार्ट हो जाएगा जैसे जैसे गाटर लांचिंग करते जा रहे हैं और गाटरों को जोड़ते ज जाएगा दोस्तों और यह है गाउं डुंडेडा और इसके आगे पड़ेगा आप लोगों को बता दू खेकड़ा गाउं और खेकड़ा गाउं क्रोश करने के बाद में फिर आ जाएगा इस्टन पैरिफेरल तश्वीर देख सकतों बहुत तेजी के साथ में और जो जगे गाटर लॉंचिंग स्टार्ट हो चुकी है जो की साथ्त्री पार्क से और खर्जूजरी के बीच में जब देखेंगे तो वहाँ पर पहली बार स्टार्टिंग में ही आप लोगों को बता दू कि वहाँ पर पीर कैप बनाने का काम स्टार्ट हो गया तो और बहीं पर आप गाटर लॉंचिंग भी कि जारी हो और यहां पर यह ढ्ंडेडा में यह आपको बता दो कि डुंडेडा गाऊं में भी देख सकते हो गाटर लॉंचिंग का काम चल रहा है देख कोH Canadian Machine रखकी हो तक इह सिंग और डेख को आने ok लेक्स सकते हो एप लोग देखने के लिए मिलें है तो आप लोग बताना कि आप सबी को कैसा लगा यह सही बेडियो देखने के लिए केमें के दूस्टो लाइक सेयर कमेंट करो जादसे जाद plano दोस्तों देख सकते हैं यहां पर टो बनाने का इसمنट जो इनके विंग्स हैं दोस्तों उनको एड करने का काम चल रहा है बहुत सारे यहां पर यह विंग्स को एड भी कर दिया जा चुका है गाई तश्वीर आप लोग देख सकते हैं यहां पर इसलिए बहुत मंदा मंदा काम चल रहा है दुंडेडा काम के अंदर और जैसे दुंडेडा काम हम क्रॉस करेंगे उसके बाद में दोस्तों आ जाएगा खेक डगाओं और यह वहीं पर यह सारा पर्क चल रहा है तश्वीर जैने के बाद में फिर इसको जोड जोड दिया जाता अच्छी तरीके से तश्वीर आप लोग देख सकते हो गाई तो आप लोग बताना के आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा बताना आप लोग देखो आप लोग को यह सैप्टी केवल डाला जा रहा है इसके अंदर गु मजबूत होता है इतना यह वाला तार इतना मजबूत होता है दोस्तों मैं क्या ही बता हूं जो इलेक्टिक सिटी की लाइन होती है बहुत तो कौपर की होती है लेकिन यह प्यूर बाहिसाब लोग होता है और यह पकड़ने पर बहुत मुलाइम होता है देख सकते हो यह केबल डालने के बाद में और फिर इसको जोड दिया जाएगा दोस्तों तो इसी के सैप्टी केबल के ही मदद सही इन बिंक्स को जोड़ा जाता है दोस्तों ठीक है न तो आप लोग बताना आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग को इंफोर्मेशन अच्छी लगती ह या नहीं लगती है केपी संद द्वारा तो आप लोग नीचे कॉमेंट करके हमें जरूर बताना देख सकते हैं ये सैप्टी केबल रखे हुए इनको काट के जितना आपको बता दू पीर कैप बनता है दोनों साइडों का उतना ही ये काट लिया जाता है काटने के बाद में पिर इसमें घुसेडा जाता है दोस्तों ठीक है तो आप लोग बताना के आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए के पिसंत को जादे से जादे लाइक करो शेयर करो वीडियो उसको जादे से जादे दोस्तों और मैं आप लोगों के प चैनल की चानल सब्सक्राइब हो जाएगा दोश्टो तो चलिये नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं